This और दैट के बारे में बताएँगे। दिस माने होता है ये, दैट माने होता है वो। जब koi chiz pass mein ho तो उसके लिए दिस use karte hain और jab koi चीज़ दूर पे हो उसके लिए दैट use karte hain। ओके, जैसे ये पास में आपकी कॉपी रखी है तो आप कहेंगे दिस इज कॉपी. ओके, वो और यहाँ पे पास में आपके क्या रखा है, बैग रखा है, दिस इज बैग. लेकिन वो बैग थोड़ा दूर पे रखा है, देखिए, तो इसके लिए क्या यूज़ करेंगे, दैट इज बैग. ठीक, दिस करीब के लिए, दैट दूर के लिए। अच्छा, मान लीजिए यहाँ पे बहुत सारी कॉपी रखी है, पास में बहुत सारी कॉपी रखी है, ठीक है, तो दीज आर कॉपीज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, these, T H E S E. ये जब एक से ज़्यादा चीज़ें होती हैं उसके लिए दीज यूज़ होता है, दीज आर हो जाएगा। फिर दिस इज होता है और दीज के साथ आर लगता है, दीज आर कॉपीज. अगर वहाँ पे बहुत सारे बैग रखे हैं तो दोज आर बैग्स, क्या लगेगा, दोज आर बैग्स. तो दिस, दैट, दीज, दोज, फर्क बदल गया। दिस माने
माने मतलब जो पास में हो
और दिस माने ये होता है, दिस माने ये, जो पास की चीज़ है पास में रखी है उसके लिए दिस लगाते हैं, दिस इज माई कॉपी, है ना।
ये।
जो दूर की होगी उसके लिए दैट लगाएंगे, दिस दैट.
डैड।
और दीज पास में है चीज़ लेकिन बहुत सारी है तो दीज लगेगा। दूर पे बहुत सारी चीज़ रखी हुई है तो दोज लगेगा, T H O S E, those. Okay, clear है, दिस दैट दीज दोज.